जय हिंद। इस वीडियो में लोग zomato कंपनी के बारे में बात करेंगे। देखिए, zomato का जब आईपीओ आया था तो ज़बरदस्त लिस्टिंग गेन मिला था लोगों को। लिस्टिंग गेन ज़बरदस्त देने के बाद कंपनी का शेयर प्राइस लगातार नीचे की तरफ ही जा रहा है। अब तक जो लुढ़कना शुरू हुआ था लगातार लुढ़कना जारी है। सवाल ये है कि यह शेयर प्राइस ठहरेगा कहाँ जाकर, ऊपर कब उठेगा, ताकि जो लोग भी बोरियत फील कर रहे हैं इस कंपनी के शेयर प्राइस शेयर को अपने पोर्टफोलियो में रखकर उनको जो बोरियत है कम फील हो और उन्हें लगे कि उन्होंने इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करके कुछ गलत नहीं किया है। इस वीडियो में मैं इसी के बारे में बात करूंगा, आपको बताऊंगा कि आपको इसमें समय देना चाहिए और क्यों समय देना चाहिए वो भी बताऊंगा। तो बिना किसी देरी के डायरेक्ट मुद्दे पर आता हूं और काम की बात शुरू करते हैं। सबसे पहले ये बता देते हैं आपको कि zomato है काम क्या करती है। आपको इसे पहले से पता होगा कि यह leading online food delivery service platform है और तो इसने ग्रोसरी डिलीवरी का भी काम शुरू कर दिया है। आइए देखते हैं। सबसे पहले देखिए, zomato का जो मार्केट कैप है बासठ हज़ार तीस करोड़ रुपया है और जैसे जैसे कंपनी का शेयर प्राइस नीचे की तरफ जा रहा है, आपको पता है लिस्टिंग के बाद से लगातार नीचे ही जा रहा है, तो इतने समय से जब नीचे जा रहा है तो इसका जो मार्केट कैप है इसके वैल्यूएशन में कमी आया है, अर्थात मार्केट कैप में थोड़ी सी गिरावट आई है। शेयर प्राइस देखिए अठहत्तर रुपये अस्सी पैसा है, डाउन ट्रेंड में, अर्थात नीचे की तरफ जा रहा है। हाई लगा चुका है एक सौ उनहत्तर रुपये का। यह देखिए एक सौ उनहत्तर रुपया जिस दिन लिस्टिंग गेन मिला था कंपनी को उसी दिन का, जो जुलाई दो हज़ार इक्कीस का ही है। यहाँ तक हाई लगाने के बाद शेयर प्राइस जो नीचे की तरफ जा रहा है लगातार नीचे ही जा रहा है। देखिए इस कंपनी का जब आप ग्राफ देखेंगे, चार्ट पैटर्न देखेंगे तो चार्ट पैटर्न बहुत ज़्यादा अप डाउन ट्रेंड वाला है। और मैं आपको बताता हूं कि जिस कंपनी का चार्ट पैटर्न, ऐसे ये चार्ट पैटर्न जो अप डाउन ट्रेंड वाला होता है अचानक नहीं बनता है, शुरू से ही होता है। लेकिन इस तरह का चार्ट पैटर्न जिस कंपनी का होता है उसका शेयर प्राइस में वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होता है, अर्थात शेयर प्राइस में उतार चढ़ाव ज़्यादा होता है। हालांकि zomato कंपनी में आप देखेंगे तो इसके शेयर प्राइस में उतार ही ज़्यादा है, चढ़ाव बहुत कम है। चढ़ाव तो लगभग मान के चलिए है ही नहीं। जब से लिस्टिंग इन कंपनी को मिला है, आईपीओ आने के बाद शेयर प्राइस लिस्ट हुआ है B S E N S E पर, उसके बाद से तो इसका जो शेयर प्राइस नीचे ही जा रहा है। अब सवाल ये कि ऊपर कब उठेगा, उसके बारे में बात होगी। फिलहाल ये समझिए कि इसका एक सप्ताह का जो रिटर्न है माइनस छः पॉइंट चार एक परसेंट है, मतलब लगभग सात परसेंट निगेटिव में चल रहा है एक सप्ताह में। और एक माह में देखेंगे तो लगभग उन्नीस परसेंट यह शेयर टूट चुका है। यहाँ समझिए इस कंपनी का जो रेजिस्टेंस लेवल है सौ रुपया है। ग्राफ में आप देखेंगे जब सौ रुपये के आसपास इस कंपनी का शेयर प्राइस बढ़ के ऊपर जाएगा तो उसके बाद एक सौ पच्चीस रुपये के लेवल और चढ़ेगा। अगर एक सौ पच्चीस, सौ रुपया से एक सौ पच्चीस के लेवल को चढ़ के ऊपर चला जाता है तब मानिएगा कि शेयर प्राइस में असली तेजी आनी शुरू हो जाएगी और उसके बाद शेयर प्राइस ऊपर जाने लगेगा। लेकिन फिलहाल तो डाउन ट्रेंड में सौ रुपया तक जाना का इसका जो शेयर प्राइस है कम समय में थोड़ा मुश्किल लगता है, तो इसलिए अभी सपोर्ट लेवल की बात कीजिए। अभी अठहत्तर रुपया अस्सी पैसा पर है, इसका सपोर्ट लेवल रहेगा छिहत्तर रुपया तिरासी पैसा। हालांकि जिस तेजी से तेजी के साथ कंपनी का शेयर प्राइस नीचे जा रहा है, बहुत उम्मीद है कि इसका जो पहला सपोर्ट लेवल है उसको ब्रेक कर देगा जल्दी। दूसरा सपोर्ट लेवल है चौहत्तर रुपये सतासी पैसा। बहुत उम्मीद है कि चौहत्तर रुपया सतासी पैसा जो इसका सेकंड सपोर्ट लेवल है यहाँ तक आने के बाद इसका जो डाउन ट्रेंड है ठहर जाए, क्योंकि अभी आर एस आई तीस है और आर एस आई डाउन ट्रेंड में अभी उठना शुरू नहीं हुआ है। तो जब तक आर एस आई पच्चीस बीस पच्चीस के आसपास तक आएगा इस कंपनी का शेयर प्राइस आराम से एस टू लेवल तक आ चुका रहेगा, लेकिन इससे नीचे नहीं जाएगा, इसकी संभावना बहुत कम है। हालांकि Share Market में कुछ गारंटेड नहीं होता है, जा भी सकता है। अब आइए हम लोग कंपनी का फंडामेंटल चेक करते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके क्वार्टरली रिजल्ट से। तो देखेंगे कंपनी के जो क्वार्टर टू के नतीजे आए थे उसमें कंपनी का रेवेन्यू था एक हज़ार एक सौ छाछठ करोड़ का, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर हो गया एक हज़ार पाँच सौ पचहत्तर करोड़, अर्थात रेवेन्यू तो जबरदस्त बढ़ा है। और प्रॉफिट देखिए, हालांकि क्वार्टर टू में कंपनी को प्रॉफिट नहीं हुआ था, company already loss making company, आपको पता था लिस्टिंग से होने से पहले भी कंपनी लॉस मेकिंग थी, कंपनी अब भी लॉस मेकिंग है, तो प्रॉफिट नहीं था, लॉस था। लेकिन क्वार्टर टू में 435 करोड़ का लॉस था और वो कम होकर क्वार्टर थ्री में सिर्फ तिरसठ करोड़ का लॉस रह गया। मतलब कंपनी ने अपने लॉस को कम किए हैं। और मैं यह बार बार कहता हूं कि लॉस कम होना भी एक प्रकार का प्रॉफिट ही है। बहुत लॉस कम हो गया, 435 करोड़ से कम होकर तिरसठ करोड़ तक आना कम बात नहीं है, सिर्फ तीन माह में। अर्निंग पर शेयर भी थोड़ा बेहतर हुआ है, पहले माइनस में था, माइनस में तो अब भी है लेकिन कम हो गया है। यहाँ देखेंगे आप कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ जो है कंपनी का तीन साल का, यह बासठ पॉइंट तीन एक परसेंट है और यह इंक्रीज हुआ है, मतलब ज़बरदस्त इजाफा हुआ है कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ में। लेकिन यह जो पैसा कंपनी को मिल रहा है ना, ये आप देखें क्वार्टर थ्री में कंपनी को रेवेन्यू भी हुआ है और सेल्स ग्रोथ भी यहाँ जो बढ़ा है, ये पैसा कंपनी के इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने में, मार्केटिंग में खर्च हो जा रहा है, सैलरी बांटने में भी खर्च हो जा रहा है। कहने का मतलब है कि zomato जैसी जो कंपनी है, इसका जो बिजनेस मॉडल है, इसमें जब तक मार्केटिंग पर कंपनी खर्च नहीं करेगी इसका बिजनेस मॉडल आगे बढ़ेगा नहीं। रेवेन्यू का ज़्यादातर पैसा कंपनी एडवर्टाइजमेंट और मार्केटिंग पर खर्च करती है। इसके आगे आप समझेंगे तो कंपनी के पास रिजर्व है पंद्रह हज़ार सात सौ अड़तीस करोड़ रुपया। इतना रुपया कंपनी के पास कैश है अभी फिलहाल में। कर्जा सिर्फ 114 करोड़ का है, कर्जा बहुत कम है, कर्जा कुछ ज़्यादा नहीं है, लेकिन यह क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़ते जा रहा है, इस पर ध्यान देना चाहिए कंपनी को, कर्जा कम करना चाहिए। लेकिन असेट्स देखेंगे तो 8,703 करोड़ का कंपनी के पास कंपनी की खुद की संपत्ति है और यह भी साल दर साल बढ़ते जा रहा है। हालांकि लियाबिलिटीज भी 610 करोड़ का है, लेकिन ये देखेंगे तो कम होता जा रहा है, तो यह टेंशन की बात नहीं है, जब कम हो रहा है तो धीरे धीरे कम हो ही जाएगा। अब आइए होल्डिंग्स की बात करते हैं। देखिए प्रमोटर्स के पास बिल्कुल हिस्सेदारी नहीं, जीरो जीरो प्रतिशत की हिस्सेदारी है। आपको पता है कि जब आईपीओ आया था तो ज़्यादातर इसका जो हिस्सा था ऑफर फॉर सेल था, इसमें प्रमोटर्स पैसा लेकर निकल गए। लेकिन इसमें फॉरेन वालों की हिस्सेदारी है, एफआईआई वालों की इसमें ग्यारह पॉइंट तीन एक प्रतिशत की हिस्सेदारी है और इसमें डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर वालों की भी हिस्सेदारी है, इसमें चार पॉइंट तीन सात प्रतिशत भारत के म्यूचुअल फंड और बैंक वाले इसमें है। ज़्यादातर इसकी जो हिस्सेदारी है पब्लिक के पास है, इक्यासी पॉइंट तीन पाँच प्रतिशत की हिस्सेदारी पब्लिक के पास है। अभी जो लोग इस कंपनी के शेयर को बाई किए हुए हैं पहले से, या तो लिस्टिंग के बाद वो रखे होंगे या बाद में कंपनी के शेयर बाई किए होंगे, उनको अभी नुकसान हो रहा है, उनका पोर्टफोलियो में कंपनी का शेयर रेड निशान में दिखा रहा है, उन्हें क्या करना चाहिए समझिए। आपको सबसे पहले तो इसमें टाइम देना होगा। टाइम इसलिए दीजिएगा क्योंकि आने वाले समय में कंपनी बेस्ट परफॉर्मेंस करेगी। कंपनी जिस सेक्टर की है, जिस क्षेत्र में कंपनी काम करती है, कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है उसमें तो एक अग्रणी कंपनी है और इस तरह का डिमांड आने वाले समय में बढ़ेगा ही, कम नहीं होगा। आने वाले एक दो साल में कंपनी जहां देखिए कंपनी के पास लॉस अब बहुत कम रह गया, सिर्फ तिरसठ लाख का लॉस है, रेवेन्यू तो बढ़ ही रहा है, कर्जा कुछ ज़्यादा नहीं, एक सौ चौदह करोड़ का कर्जा। जहाँ कंपनी ये सब मेंटेन की उसके बाद शेयर प्राइस में इसको उछाल देखने को मिलेगा और ज़बरदस्त उछाल देखने को मिलेगा। कंपनी का जो एक सौ उनहत्तर रुपये का हाई है ना, अगर शेयर प्राइस में अप ट्रेंड शुरू हो गया तो ये दो तीन महीना में हाई को ब्रेक कर देगा। दिक्कत यह है कि जब से कंपनी का मतलब आईपीओ आया उसके बाद से शेयर प्राइस लगता है डाउन ट्रेंड में ही रहा। एक तो कंपनी जब आईपीओ आने के बाद इसके जो ज़्यादातर पैसा मिला था प्रमोटर्स लेके निकल गए और उसके पहले से कंपनी लॉस मेकिंग थी, तो कंपनी के पास पैसा बचा कहाँ, पैसा और अभी मार्केट भी डाउन जा रहा है, समझे। मार्केट को रिकवर होने दीजिए, कंपनी के पास पैसा आना शुरू हो गया है। एक बार कंपनी के पास मोटकस मतलब पैसा ज़्यादा हो जाता है उसके बाद कंपनी अपने आप को संभाल लेगी, बहुत भयानक तरह से ये बाउंस बैक करेगी और अपने निवेशकों को, शेयर होल्डर्स को ज़बरदस्त मुनाफा कमा कर देगी। भरोसा रखिए आप अपने आप पर, अपने इन्वेस्टमेंट पर, आपको तगड़ा मुनाफा होगा। और अगर आप इसमें समय नहीं देना चाहते हैं, निकलना चाहते हैं, तो वह रास्ता भी आपके लिए खुला है। आप शेयर्स बेच के निकल जाइए और यह जो पैसा है दूसरे किसी कंपनी में लगा दीजिए। अगर इससे कम समय में आपको अच्छा रिटर्न वो कंपनी कमा कर देती है, निकल जाइए। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। मन में कोई सवाल है तो मुझसे जरूर पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।